है ह skeleton in बच्चो सबी लोग को गुडवी निंग है तो हम लोग का कॉन-कॉन सा से रीज में हो गया था नंबर से रीज और लेटर से इस कर लिये थे ठीक है आज जो करेंगे कॉन सा सिंभाल का से रिज करेंगे ठीक है कि से रिज्क करेंगे पर आज को कि टॉपी करेगा हमारा सिंबॉल सेरीज जब कोई सिंबॉल में दिखाई दे कर दिंदा कि सिंबॉल सिरीज कि सिंबॉल में तो कोई जोडन घटाना वाल Argentine को कुई इस में ट्रिकेt में tricky होगा आपको क्रम देखना पड़ेगा sequence देखना पड़ेगा की कौ술 sequence में बन रहा तो अब वक्वान तो लेज़तर रहीट का conception हो जागा इसमें तिखा मैं को आगए अगर हम देखे की स्थिए इसमें तोmee को टो मुफ इसमें मोव का concept आहेगा ठीक है left कि द派 जा से ई राइट मूँव कि ठीक है 90 डिग्री लेप r senate रोोटेशन करेंगे इसमें रोटेशन में में क्या हो सकते है 90 wax When a te degree 360 ौ इस अगरी धायर के चीज करते हैं िसमें सिमबॉल में सिरीज में करते हैं एक्स्टा करने के लिए ठीक है त कांटिंग कांटिंग मतलब गिनना पड़ेगा कि कोई चीज़ फिगर दिया हुआ उसमें कितने सरकल है तो अगला कितना बढ़ रहा है इंक्रीजिंग हो रहा है डिक्रीज हो रहा है यह सारी चीज़े इसमें हम लोग कॉंसेप्ट में देखेंगे तो कोई पैटन होगा इसम तो यह पैटन वाइस चलता है कि किस पैटन में होगा प्रप्णूण भूब प्रफ पैटने किस फाटन वाइस पैटने कि पो यह खरागे यह में होगाँ है भीज़े जाएस पैटने कितने सकी पैटने दीज़े। आ जैसे डिरेट एक कोशन से उठाते हैं कोशन आपका लिखा हुआ है माल लो कोशन नमबर वन से सुरुआत करते हैं कोशन नमबर वन ठीक है आज का पहला है What come next sequence? Find next, ھیک है? What come next in the sequence? और sequence में कैसे आहने हैं, जैसे होई pattern दिया है मालो और यह pattern कैसा है ा है आपका? यह line है अगले हो एह झाले है झाल झाल यह दिया हुआ है आपको और बताना है इसमें से नेक्स्ट कौन सा होगा ठीक है नेक्स्ट आपको बताना है कि इधर कौन सा आएगा अब आप संदे रखा है इसने आप ए पहला आप सन है जो की सेम डायरेक्शन बना हुआ है बीच में समय लाइनिंग बनी हुई है ठीक है यहाँ पर इसने ऐसा दे दिया हुआ है यहाँ पर इसने स्टेट लाइन यहाँ पर दिया हुए ठीक है सीधा भी ऑप्सन है अंदर की तरफ मूव है और यहाँ पर आपका स्टेट लाइन नीचे हैं सी अप्सन है यह बना हुआ है एक उपर है एक नीचे है ठीक है और डी अप्सन है अब आप लोग बताओ कौन सा होगा एक इदर है एक इदर है चलो बताओ कौन सा आएगा इसके बाद है सी या डी हर रिजन बताना पड़ेगा भाई हलका फुलका यह किस रिजन से आप बता रहे हैं हुआ है प्रिप्साल कि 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 सी आप्षन बोल रहे हैं कि लेफ्ट मूव अफसाइड एंड राइट मूव डाउनवर्ड ओके चले देखते हैं सबसे पहले देखो यह क्यांसा है चलो मैं एक्षिंशन देहता हं first वाला देखो यह स्टेट लाइन एफस्टाला कैसा इस्टेट लाइन है ठीक है second में क्या हुआ यह मूव हो गया इस डारेक्शन में ठीक है और है कितना डिग्री मूव हो रहा है पता है इसको किले डिग्री बोलते है यह पता हो कि अगर मैं देखूं तो यह ऍरव्का कि यह वाला जो है इसको नब बोलते हैं यह और यह 45 हो गया यह आपका जैसा है वैसे तो यह 45 डिग्री मूव हो रहा है ठीक है तो अगर हम देखें तो क्या हो रहा है देखते हैं कि सबसे पहले यह कहां चला गया यह 45 डिग्री मूव अवा 45 के बाद ही इस फोट इफ़िफाइब मूव हो गया देखो नीचे वाला फिर यह 90 डिग्री यह से हैं तो मतलब अगला यह नभेट डिग्री होगा है यानि कि अफ्सन से देखा जाया तो सी अफ्सन जो है करेक्ट होना चाहिए लिए ठीक है सिक्स्ट जो है करेक्ट होगा किलियर है कि वेरी गुट कि कि कर दो कर दो कर दो नेक्स्ट को संदे को कॉंसा है पुराज नेट से लो चाहर रहा है पाता है नहीं कर दो यह प्राज चाहर रहा है यह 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 कर दो कि ये निश्ट कोशन कि फिगर दिया हुआ है इधर कौन सा आएगा ये आपको देखना है बताना है चलिए फिगर दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है कि लिएरिटी के साथ जल जल करो कि लिएरिटी के साथ कि लिएरिटी के साथ कि किसी ने अप्सन बताया कौन सा करेक्ठ है अभी बीसी बीसी में चल रहा है बीसी ये एक जंडी भी बोल दो कोई है एक बीसी तीन अप्सन आ रहें कि लिएरिटी के साथ लो समझ लो कौंसा को सने एंसर बताव जल्दी करका हुआं Tomorrow करका हुआए पर समझ home करका हुआं? झाल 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 मैं बता देता हूँ इसमें क्या हुआ है इसमें क्या देख रहा है देखो इस डिरेक्शन में तीनों में रिलेशन हो सकता है यह कैसे रिलेशन होते हैं हम अधना पर जो आएगा वह इसका और नार होगा यह और वाले का रिलेसन चल चल रहे होगा ठीक ए और अगर आर सौट कर्ट देखोगे तो सारे में तू सरकल जबाखे सभी में तीन सरकल थी लाइन वाला था हमारा कोई नहीं है तो अगर हम आपसंसे डरेक्टली और काटना हो तो यह सारे अपसंसे पहले कट गए कौन-कौन से यह तो हो नहीं सकता कि यहो नहीं सकता दो तो ऐसी कड़ गया क्यूंकि इसमें ऐलरीड की सारे में बहुत यह यहां दो बनेगा वह दो लाइन वाले फैसे हैं कि यहां तक क्लियर है अब बस्ता आपके पास सी आसन या एसन इसको चुप करना पड़ेगा अब सिखनी या अफसन देखने के लिए यह चेक कर लो कि अगर मैं ओफसन को डाल दूँ तो इसमें क्या होगा देखो है इसमें लगा सकते हैं अपने अफसन होगा या देखा जाए तो यहां पर लाइन बड़ी वाली कम होते जा रहे हैं देखोगे ना तो लाइनिंग कम होते जा रहे हैं पहले देखो आधा था फिर आधे से इधर ये पुरा मूफ होते जा रहा है हाना इसमें सरकल था और आधा हुआ इसलिए फिर ये कम हुआ है थोड़ा सा कम हो गया डिक्टो कम होते जा रहे है तो लाइन में भी आ रह ते कम होते जा रही है अटना कि और थाड़ वाले लाइण में ये भी बोल सकते हूँ कि ये जो में ये वाला है अंदर बन रहा है पहले वाले सरकलr彌 के अंदर सरकल बन रहा है बाहर आॉटसाइड नहीं बन रहा है अस्टिक ए पहला वाला स्रकल जो है ये कोर्णर वाला वो अन्दर सेड़ में बनः रहा है अन्धर सेड़न में बन रहा यहां भी चोंगा वह अंदर सैड़ हो जाएगा नथे वाला भी इदर से कम हो जाएगा सिघ वाला भी कम हो result तो कम होने के साथ साथ यह वाला यानि कि अप्सन सी देखा जाए तो राइट है यह इसके उपर में आगया उपर में नहीं हो गई थी और सी अप्सन इसका जो है करेक्ट होगा तो कुछ ऐसे भी आजाते हैं लॉजिक वाले यह साथ किसी एक्जाम में आया था वहां से पूछा था झाल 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 बुला है? कर दो कर दो कर दो कर दो को संदी हो कर दो इस करते हैं कि ऐसे चार डब्बे बने हुए यहां पर कुश्चन मार्क है और इसके अंदर में आपको दिया हुआ है सरकल चोड़े-चोड़े सरकल है उसके बाद ऐसे बने हुए है इसमें इर भी बना हुआ है से इदर बना हुआ है इदर बना हुआ है इसके बाद यहां पर इसने ब्लॉक कर दिया पूरा यह पूरा ब्लॉक कर दिया है ठीक है इसमें यह अलब लॉक है यह पूरा सेड़ेट कर दिया गया यह इसमें यह वाला सेड़ेट है और यहां पर एक डॉट है इदर डॉट है इदर डॉट है इसमें यहां डॉट है यहां डॉट है यहां डॉट है इसमें यहां डॉट है और इन दोनों में डॉट है तो यहां पर जो आएगा वो कौन सा आएगा इसमें से बताना है कौन सा डॉट इसमें है बस थोड़ा थोड़ा सा कुछ अंतर है इसमें इसमें लाओे इसमें लाओे इसमें से बतान है इसमें देख लो यहां पर सेड़ेड है इधर यहां ला सेड़ेड है तो यह रिजनिंग है रिजनिंग मैं सीच कोशन मिलेंगे आपको लोग को ठीक है और अप्सन में यहां दो गोले हैं यहां दो गोले हैं एक गोला यहां है यहां पर में भी आपका एक गोला यहां है एक ब्लेक यहाँ है इसमें यहाँ है और यह दोनों में है इसमें इधर है इधर है इधर है इधर है लो भई बता कौन सा अप्शन राइट है बता कैसे तो यहां पर देखो क्या हो रहा है यहां पर दो गोले अंदर है यहां दो गोले अंदर है यहां भी दो गोले अंदर है तो दो गोले आपके अंदर होने चाहिए ठीक है तो इसमें दो गोले बाहर है सब बाहर है इसमें भी बाहर हो गया तो यह हो नहीं सकता यह हो नहीं अगले बार इस मूव में मतलब अगला इधर होगा कहीं तो आपका इधर हो गया यह वाला कहा हो गया इधर हो गया तो इसलिए यह भी कट गया ठीक है और अंदर के दोनों को लिए तो राइट कौन सा हो गया यह हो गया इस टैप से रेजनिंग के सारे मिलेंगे ठीक है को करें झाल झाल इसमें बना हुआ है तीन चित्र ठीक है कौन-कौन से बने हुए है ट्रेंगल इसक्वायर ट्रेंगल ठीक है इसमें बना हुआ है इसक्वायर सरकल इसक्वायर इसक्वायर इसे बने हुए है थोड़ा डाउन मदल सरकल नहीं है पैराबुला टैप का है ऐसा ठीक है सरकल नहीं है ये और यह ड diamond जर्फ की यही ऐसा है की ऐबना सथ हैוס है यहां पर जो आएगा उसमें दिया है यहां पर आपक यहां पर है आपका rectangle यहां को सन मारक है अर्क कर उप सन्में क्या एगा इधा यह बताना है तो को बता सकता है क्या यह अगा यह अप्शन है, ट्रेंगल, रिक्टेंगल, सर्कल, या फिर डाइमंड, बताव, यह A है, यह B है, यह A, B, C, D, क्या आएगा इसको सन मार्क में, ओके, तो इस टेप के विदे को कितने एजी रहते हैं, यहाँ जो सेम चित्र है, वही दिया हुआ है, बीच में कोई अलग है, कोई दिक्कत नहीं है, तो सेम सेम है, यहाँ डायमंड है, तो डायमंड है, होगा, जो आपकी अप्सन कौन सा होगा, राइट होगा, टी, तो इसमें तो इसी टेप के आते हैं, है, ना, कर के आते हैं, होगा, तो अपकी अपड़ कोई में कोई अलग है, जो सेम और अचल रहते हैं, causalさ έχई अलग है, ऎसी टेखनार है, जो दो अलगे पंड़ है, तो वए हैं, है झाते हैं, प्यूभ कोई घए, ज wanna जो दो एइस तो, दो मुर में आप सेम, इस दो सरकल है फिर गुना है बीच में चलो बताओ भई इसके बाद वाला नेक्स्ट कौन सा होगा इसके बाद कौन कौन से अप्सन आएंगे अगर डियाग्राम देखा जाए तो क्या दिया आप्सन में आप्सन में ये दिया हुआ अप्सन में वाला नेट दिया कौन से लो बताओी जाएंगे एक वालाल ये हुआ झादी कौन से ऩा ओवद淼रो फिया शया है आप आप है कौन सा है गाइसमें आप है कौन सापसान इसमेंगा एवी सी यृदी में कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो झाल और अधित कर घॉख इत यह Tapам वाहर पन घया आए और अंदर में इसका इंक निया सिंबोल आ जा रहा है तो कहने मतलब तो बाद मतलब इसके वाद अंदर बाद ट्रेंगल है तो बाहर एक ट्रेंगल हाएगा इंदर पर एकिन आ सिवल आगा ठीक है यह ऊने ढंट-उन्ब क्वाt गालत हो जाएगी यह पहलत हो जाएगी यह बलात हो जाता गी रहा है इंसर आथ यह धाते कुछ कुछ ऐसे भी कोशन होते हैं जो हमारे तो रिजिनिंग में यही रहता है खास कि लियर है कि नहीं कि स्ट्राइब से रहेंगे इसमें कि चलो ठीक है तो इस टाइब की सारी चीज़े तो आप लोगों से बन जाएगा तो रिजिनिंग में खास कुछ तो रहता नहीं है तो इसी टाइब से दिये रहेगा आपको उसको देख के समझना पड़ेगा कि हो आखा है कौन सा सिक्वेंस उसमें लग रहा है ठीक है तो हमनों चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के उपर जिसका नाम है कोडिंग एंडी कोडिंग ठीक है हो जाएगा यह रिजिनिंग वाला पॉर्चन यह बाला कि सिम्बॉल सिरीज हो जाएगा सभी लोग उसे ओके चलिए देखते हैं अब नेक्स्ट टॉपिक जिसका नाम है कोडिंग एंडी कोडिंग टॉपिक का नाम है कोडिंग एंडी कोडिंग बोलते इसको यानि कोड के थ्रू अपन जो है पासाओं में बात करेंगे ठीक है अगा कोडिंग और डी कोडिंग का मतलब क्या था है इसमें क्या होता है जैसे इसका यूज डिफेंस वाले जादा अतर करते है ठीक है एक भासा में को कनवर्ट करते हैं दूसरे बासा में कोड के थ्रू जैसे उन्होंने लिख दिया कुछ चीजे जैसे माल लोग कोई चीज है उन्हों पहली बोल देंगे कि भाई मैंना एको जो अपना लेंग्वेज है उनको कोड में पहली समझा दिया जाता है तो यहां पर दो है और बी मीन्स आपका जो है है कि अ कि जए सब्सक्राइब के बदलें आफ चार बोलेंगे इस हिसवाब से कोड करते हैं पहले से मंचन कर देते हैं वसके बाद बोना क्यों कि इस ने कि नाम ले रहरे मालो वह लिखे ऑजय है ठीक है मालो इसकी कि अवह इसको श्रूस कोड़ के धरू कन्वार्ट करके कोई फोलेंगों आपको हो सकताए एहां पर आपको किस नहें कहने का बोलिया को इसाथ तो इससाब से इसको convert करके एक नया नंबर क्या मिलेगा तो coding decoding का यूज इसी लिए किया जाता है कि अपने बातों को hidden किया था है ठीक है यानि कि उसको किसी और language में जब convert करना रहता है तो इस तरह का code और decoding का यूज किया जाता है तो इसमें अगर हम देखें तो कौन-कौन सा चीज मिल लेगा आपको coding decoding में सबसे पहला coding with letter coding with letter letters of alphabet दूसरा इसमें मिलेगा आपको लोग को coding with numerical digit यानि नंबर code के थुरू number मिलेंगे coding with number इसमें और आता है अगला point mix coding जिसमें number और alphabet दोनों mix रहेगा और coding with symbol coding with symbol इस तरह की चीजें मिलेंगी ठीक है जैसे एक normal एक example दे रहा हूँ जो आप लोग को समझना है किसी भी code में in a code in a certain code किसी code भासा में अजय वो अजय को क्या लिख रहे है is written as code को number में लेके जा रहे है ठीक है as 37 बोल रहे है यह अजय को 37 बोल रहे है तो how मनीशा how is मनीशा किसी का नाम है मनीशा को किस भासा में लिखेंगे क्या number देंगे इनको return in that code इनके लिए कौन सा number यूज करेंगे एक बार आप लोग ट्राई करो इसको फिर मैं बता रहा हूं अजय को उसने बोल दिया है अजय के लिए वर्ड यूज किया उसने 37 यह 37 है भाई तो मनीशा के लिए कौन सा code यूज करेंगे जो बेटर होगा बाई करेंगे जोजय करेंगे लिए चैसो तेरा कर्णम झार या कि आदhos रो पकैस जिए एकनली तनी करने रीडिए में नबौुट को आंपने शुक्ष सा पिर द्रॉपलेशंनक था। वेरियूड नमबर को नहीं ने एड़ किया है मेरी गाल से जो अजय का अजय का नमबर क्या होता है ए जे ए वाई ए को वन जे का दस इसलिए सिखाया था आप लोगों को याद करने के लिए ए को एक वाई जेड को 26 बोलते हैं तो जेड को वाई को 25 बोलेंगे तो 10 20 30 35 36 37 आ रहे है 37 इसका मतलब मनीशा के को जो वर्ड होंगे उनको आपको एड़ करना है कि तो एम का कौनसे नंबर होता है याद करो तेरा होता है तेरा तक का लिखा था मैं तेरा प्लस 13 प्लस एक एम एन मतलब 14 हो गया प्लस एंट अगया आई का कौनसे नंबर पर होता है कि आई का नाइन हाना है और यह कौनसे नंबर पर होगा आपका एस थर्टीन पंद्रह तक का हो गया आपका थर्टीन तक का एम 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 नोपी की वारेस कि इसका नंबर हो जागा नाइनटीन है और कि उसके बाद है एच एवी सी डी इस चाहिए जीजिए के इन ठीक है इसका हो जागा एट लास्ट में एक एड़ करो भाई कितना आ रहे है तो साइथ सिस्टी फाइप आएगा अना तो यह जरूरी नहीं है जरूरी नहीं है कि हर बार आपको ऐसी एड़ करने का देगा हो सकता है कुछ अलग भी दे सकते नंबर ठीक है ना झालग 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 जरूरी नहीं है झालग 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 झाल चले, कोई दिक्कत नहीं है, नेक्स्ट कोशन पर आते हैं अगर मैं बोल रहा हूँ कि बीट बीट को वो लिख रहा है यू, बी, एफ, सी ठीक है, बीट को लिख रहा है, यू, बी, एफ, सी तो सोर को क्या बोलेंगे, स, ओ, आर, ए क्या बोला जाया है जल्दी बताव इसका एंसर तब तक नेक्स्ट कोशन लिख रहा हूँ है यू, विल ट्राइए झाल झाल क्या बता रहे हो, एफ, स्पीटी, आर, स्पीटी, एफ, स्पीटी, एफ, स्पीटी, वाले दो लोग हैं तिन लोग हैं ऐफ, स्पीटी, एफ, स्पीटी, एफ, स्पीटी, लोग हैं तो इसमें क्या बोल रहा है रिलेशन देख लो इसमें क्या है रिलेशन है तो रिलेशन देखा जाए ये बी है ए है फिर ए है टी को उसने लिखा यू बी एफ सीन है ना इसमें दीख रहा है देखो यू के बाद यू और टी आसपास नंबर होते हैं ती के बाद यू आता है ना यानि कि टी के बाद एक नमबर अगर मैं इसमें एड कर दूं एक नमबर तो यह मिल जाएगा ठीक है जस्ट बाद एक नंबर एड़ करूँगा तो यू मिलेगा अच्छा ठीक है एक के बाद जस्ट एक नंबर एड़ करोगे तो आपको साथ B मिल जाएगा कि के बाद जस्ट एक नंबर एड़ करों गें एक के बाद f होता है इसका उनलब बी निसा ये पाद इसका हुआ शट ऑक हो ड़तो एस के बाद किमनों हो और जैज्ट निकाल लुकिन लिख कैसा रह les iqe बाद वहारे गई एक चुंड तो एक जोड़ो गए तो एक वाद f को पी और एस को टी तो एफ एस पी टी इसका आएगा एंसर चलो ठीक है इसका बताओ 80 को 20 बी एटी को 40 तो सी एटी को क्या बोलेंगे यू विल ट्राइग हुँ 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 चलों ट्रैकर इसका को के एटी को ट्वन्टी वी एटी को 40 हुआ है हुँ और है है की सीटी को क्या बोलेंगे है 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 तो लॉजिक यही कुछ लगा रहा है तो आपको इस टाप पर जब भी को सनाते हैं तो आपको इनका नंबर लिखे रखे रहो याद रख लो ताकि आसानी होती यह चीज़े करने में हां ऐसे ए बी सी डी ए एफ जी एच आई जे के एल एम कि एन ओपी कि यू आर एस टी कि यू वी डबलू एक्स वाई जैड ऐसे नंबर लिखे रखे रहोगा ना तो आसानी होगे से दो तीन चार पांट छे साथ आठ नौव दस ग्यारा बारा तेरा चाउदा पंदरा इस सोला सत्रह अठारा उननिस वीज यह वो गया आपा 21 वाइस टेश स्टविस पच्चीश चब्यस चलो अब ए और टी को बोलरा है तो पहले यह देखे लोग कितना ऐवा नहीं किःग अहां मतलब एक कोई लिले सने इसके हो यह सांदेबल भोल रहे है ठैको टरायि ट्र चालो मतलब उसने 80 को बोला का क से ने बोला एको और ट्रिक मतलब ट्विश्यत किवलर टी का एक बाइस होता है टी का 20 होता है I think गुणा कर रहा होगा 20 आ जाएगा चलो फिर उसने बी एटी बोल रहा है तो बी एटी का देखते हैं क्या और भी कम को पता है दो होता है एक अवन होता है टी का 20 होता है साथ 40 आ जा रहे देखो इसका मलब सी एटी क्या आने वाला है सी का तीन होता है तीन कुछन वही अटका देता है आप लोग को कि अ कि अ कि एक कुछन और देखो यह लो जल्दी बताऊं कि दो बराबर है पांच है चार बराबर है ठारा यह क्या लोजिक लग रहा है इसमें बताऊं छे बराबर है थर्टी नाइन देन 10 किसके कोड इकवल होगा दस किसके बराबर होगा दो को पांच बो रहा है चार को ठारा छे को थर्टी नाइन तब दस को क्या बोलेंगे क्या लोजिक लग रहा है देखना पड़ेगा आपको टू इकवल फाइब फोर इकवल एटीन शिक्स इकवल थर्टी नाइन चलो ऑप्सन दे दें ऑप्सन से साथ पकड़ पाऊगे जल्दी जल्दी पहला ओप्सन है 45 दूसरा ओप्सन है 100 तीसरा ओप्सन है 81 चौथा ओप्सन है 105 लो ओप्सन भी दे दिया ओप्सन दे दिया रीजन बताना है आप लोग को झाल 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 एक और आप संदे देता हूं कोई बदा सकता है क्या है गाए झाल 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 कर घुर्च है एगा mairo koi a couple feather cle 2030 अननीठ सुनों मेरी बात को मैंसा को सनी कुछ दिना कि इस दिखेनी आप लोग को अथ्बड़ी कर दिया पहलोग हडवरी कर दिये हड़ी हर्वरी हर जो इसमें दीख रहे है तो की दूर का स्क्वेर कर रहा है चार होता है उसमें दो के आधे को जोड़ क्या कर रहा है दो का आधा कर रहा है दो का आधा कितना होता है एक तब वो दे रहा है पांच 4 का square कर रहा है, 16 में 2 को, 4 का आधा कर रहा है, 16 प्लस 2, 17, 18 तब आ रहे हैं, इसका मतलब 6 का square कर रहा है, यानि कि 36 होता है, प्लस 36 में इसका आधा, यानि कि 3, तब जाके 39 मिल रहा है, आप हड़वड़ी कर दिये गलती से, क्योंकि 10 का इसका बीच में 8 भी छूट रहा था अगर 8 देता यहां तब 104 बोलते हैं उसने 10 दिया हुआ है तो 10 का स्क्वेर करोगे जो कि 100 होगा और 10 8 भी होता तो भी 104 तो नहीं आने वाला था 100 प्लस 10 का आधा 5 यह हो जाएगा 105 सब को समझ में आया है तो इसका राइट एंसर कौन सा हो जाएगा भी 105 होगा तो तो वो कोस्टन में ऐसे ही देगा आपको अधिक है तो अधिक है है अधिक है अधिक है थे किसमें आ गें आप लोको तो यह कोडिंग डिकोडिंग इसी टैप का ही रहता है ठीक है तो कोडिंग डिकोडिंग में भी कुछ खास नहीं आपको ऐसे कोड दिये रहेंगे आपको उसको समझना है कि नेक्स्ट लॉजिक क्या लगेगा तो यह थोड़ा सा देख लेना है आप लोग को बáoबख तो लॉजु़ कि नहीं तो आपको कंफ्यूज क्यों होना है इसमें लॉजिक देखना है इसमें लॉजिक कहां फिट हो रहा है इसमें कंटीनि देखो 2 के बाद 4 है 4 के बाद 6 है तो फिर अगला अगर 8 कंटीनियू में देता है आप तो एक बार सोचते की कंटीनियू रूल वही लग रहा है अभी तो बीच में वह रूल लगी नहीं रहे ना दो चार छे के बाद 10 पर दे दिया हो से जान मुचके अफसन में दे गई यह ऐसा ऐसा को सन दे गई ताकि आप कन्फ्यूज हो दाओं चलिए ठीकिए फिर बाखी चीज़े होती रहेगी नया टॉपिक नया दिन से फिर से करेंगे अगे हां ना चलिए ठीक है गुड़ नाइट सभी लोग को टुड़ शाया और शाया बाढ़ हो दाओं